नमस्कार, मैं Amrendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, शिक्षा विभाग के तरफ से पूरी गाइडलाइंस जो है एसओपी जारी कर दी गई है। राज्य में लगभग 22 महीने के बाद स्कूल खुल रहे हैं और ये इस स्कूल ऐसे समय में खुल रहे हैं जब लोगों को लग रहा था कि अब आगे किस तरीके से Jharkhand की शिक्षा व्यवस्था बढ़ेगी, क्योंकि सभी के मन में एक सवाल था कि क्या राज्य के अंदर हेमंत सरकार स्कूलों के खोलने की दिशा में कोई बड़ा कदम उठाएगी। उसके बाद आपने देखा कि किस तरीके से स्कूल जो हैं वो खोले गए। अब जो शिक्षा विभाग की एसओपी है इसके तहत क्या-क्या चीजें निकलकर सामने आ रही है, बारी-बारी से हम एक-एक चीज आपको बताएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण चीज यहां पर अपने तमाम दर्शकों को बता दूं कि स्कूलों को अब चार घंटे की बजाय छह घंटे का किया गया। यानी कि पिछली बार जब स्कूल खुले थे आप सभी को पता होगा, तो उस वक्त टाइमिंग जो है सिर्फ चार घंटे की रखी गई थी, लेकिन इस बार कहीं ना कहीं टाइमिंग को छह घंटे किया गया और कहीं ना कहीं इसका स्वागत किया जाना चाहिए। अब दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण था कि भाई क्या अभिभावकों की हाजिरी अनिवार्य जो है अभिभावकों की लिखित आदेश के बाद ही हाजिरी लगेगी, कुछ इस तरीके की चीजें निकलकर सामने आ रही थी। तो देखिए, सबसे महत्वपूर्ण चीज यहां पर अपने तमाम दर्शकों को बता दूं कि जो अभिभावक हैं वो पहले एक परमिशन देंगे, रिटर्न परमिशन देंगे स्टूडेंट्स को स्कूल जाने के लिए। शिक्षा विभाग हालांकि उसकी पूरी तैयारी भी कर रहा है और कल से स्कूल खुल रहे हैं। जान लीजिए इस पूरे नियम कानून को स्कूलों में साफ सफाई सैनिटाइजेशन की व्यवस्था राल में करनी होगी और एक हेल्पलाइन नंबर नजदीकी स्वास्थ्य कर्मियों के वहां पर रहेंगे किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात मैं अपने तमाम दर्शकों को बताना चाहूंगा कि राज्य के अंदर कहीं भी स्कूल खुलेंगे तो वो जो है अगर वहां पर स्टूडेंट्स की संख्या बहुत ज्यादा है तो उसको दो पाली में चलाए जाने की भी व्यवस्था वहां के प्रधानाध्यापक पर डिपेंड करेगी। अगर वो चाहते हैं तो दो पालियों में पढ़ाई लिखाई जो है वो करा सकते हैं। परीक्षाओं को ऑफलाइन लेने की आज़ादी होगी, इस पर कोई भी रोक जो है वो नहीं होगा। स्टूडेंट्स विद्यालय जाएंगे, छह फीट की दूरी जो है मेंटेन करनी होगी। इसके लिए सिटिंग अरेंजमेंट जो है वो सबसे अहम होगा और खास करके बस जो बच्चों को लेकर जाएगा उसमें भी ओवर कैपेसिटी जो है बच्चे नहीं बैठाए जाएंगे। ये तो एसओपी है जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी किया गया शिक्षा विभाग की तरफ से। इसके अलावे शिक्षकों का वैक्सीनेशन जो है वो अनिवार्य होगा। और कॉलेजों को लेकर जो लोग पूछ रहे थे कि सर क्या स्थिति, देखिए तीन दो तीन दिन तीन चार दिन समय दिया गया था स्कूल कॉलेजों को सैनिटाइजेशन और साफ सफाई को लेकर, तो कल से खुल रहे हैं, आप लोग जाइए पढ़ाई कीजिए। और सबसे महत्वपूर्ण चीज अब मैं अपने दर्शकों को जाते जाते बता दूं कि किसी भी पेरेंट्स पर जोर जबरदस्ती स्कूल वाले नहीं कर सकते कि आप अपने बच्चे को यहां पर भेजें। किसी भी पेरेंट्स पर जोर जबरदस्ती कुछ भी नहीं होगा। तो चलिए फिलहाल के लिए इतना ही लेते हैं, आपसे इजाजत, फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जोहार Jharkhand.